सरकारी उस्पताल की कूबेवस्था चिकस्षकों द्वारा निजी क्लेनिक बंद कर लिये जाने से इधर उधर भटकने को मजबूर कोबिड यूम अन्न बीमारियों से पीड़तों के सहायतार्थ भागपा माले आईसा इनाउस यूम एपवा द्वारा सहर के विबेक बिहार म महुले में जारी हल्पलाइन सेंटर से बड़ी संख्या में लोग लाबानवित हो रहे हैं इस संदर में जानकारी देते हुए आईसा जिला सच्चिव सुनिल कुमार ने कहा कि कोबिड समेत अन्न बीमारियों से पीड़तों के सिवार्थ 24 घंटे हल्पलाइन सेंटर चलाय सोत्र 72-09-29-616 भागपा माले की सुरेंद प्रसाद सिंग का मुबाइल नंबर है 94-30-95-32-13 माले जिला सचिव प्रोफेसर उमेस कुमार का मुबाइल नंबर है 94-30-0-44-92-98 एपवा जिला अध्यच बंदना सिंग का नंबर है 70-50-30-31-38 आईसा जिला अध्यच लोकेश राज का मुबाइल नंबर है 89-89-87-87-79 आईसा नगर सचिव दीपक यादो का नंबर है 97-08-72-87 दीपक यदवनसी का मुबाइल नंबर है 62-00-19-90-73 समेत अन्यनेताओं का मुबाइल एउम वाटसेप नंबर सारब जुनिक किया गया है जरूत मन्नों का इस नंबर पर लगातार फोन ये उम वाटस अप मेसेज आती रहते हैं कुछ रोगी पर जनों के साथ खुद भी आते हैं उन्हें जरूरी के अनुस्वार संबंजित चिकिस्षक के हाई राज करा दिया जाता है ताजपूर के मोती पूर निवासी योगेंदर दास फतेफूर के आयत समेत अने दरजनों लोग पर दिन लाभान भी सो रहे हैं माले जिला कमेटी साथ सुरेंद प्रसाथ सिंग ने बताया कि रोगी से धन संपत्ती खटा करने वाले अधिकांस चिकिस्षक भीषण करोना काल में अपना प्राइवेट क्लेनिक बंद कर लिया है ऐसे मिलाज के लिए दरदर की ठोकर खा रहे पीड़तों को हर एक प्रकार की सहायता किया जा रहा है कोबिट से पीड़ित परिवारों को जरुरोत की दवा घरेलू सामक्री आज तक उनके घर तक पहुचाया जा रहा है एपवा की जिला अध्यच बंदना सिंग ने आनि संगठनों दलों से आगे आकर पुईडित मानावता की सेवा में उतरने की अफील की है अभी जो पुरे देश में कोबिट का दोर चल दा है दोर में आईसा अर्वाईए यपवा और भागपा मालेक के द्वारा हम लोग यहां को समस्तिपूर में हेल्प लाइन संटर चलाए है इस में हम लोगों के द्वारा कोबिट परसेंट हो चाहे समान्य बिमारी के लेके टाक्टरों से बरावर बातित होती है और हम लोगों के द्वारा उन्हें जो कोबिट मदद किया जाता है चाहे दवारा आईसा रवाईये और भागपा माले के टीम ने समस्तिपुर में कोवीड वा समानने बिमारियों की पेशेंट को हेल्प के लिए यहाँ पर कोवीड हेल्प लाइन सेंटर का हम लोगा स्थापना किये हैं आज जिस तरीके से देख रहे हैं कि देश में ये कोरोना आपदा है उस दोर में जिस तरीके से देश को सुरक्षा से बचाने के लिए हमारा आडमी ढाल होता है उसी तरीके से हमारा शमाज में कोई विप्दा होता है तो उसको बचाने के लिए मंत्री विधायक और सांसत वो ढाल होते हैं लेकिन आज मंत्री विधायक शांसत अपने छिद्र की और जनता को सुध लेने की बजाए घर में दूबके हुए हैं आईसे स्थिती में हम लोग का टीम यहाँ पर लिए लगातार चिकिस्षक से प्रामर्स ले रहे थे उनकी देखरेक में इलाज करवा रहे थे वैसे स्थिती में समस्तीपुर के चिकिस्षकों ने अपने अपने प्राइबिट किलिक बंद कर लिये हैं सरकार तो पहले ही हाथ खरी कर दी है सरकारी अस्पताल में कोई बेहतर विवस्था है नहीं ऐसे स्थिती में आईसा इनोस एपवा भागपा माले द्वारा समस्तीपुर के विविक विहार मुहला में कोबीड एबम अन बिमारी से संबंधित हेल्प लाइन सेंटर का आयोजन लगातार जारी है इसे स्थिती में कोबीड लगातार जारी है